नगरीय निकाय चुनाव का दौर अब चालू है। वार्डों में पार्षद भी तमाम प्रकार के विकास के मुद्दों को लेकर आशीर्वाद लेने के लिए जनता के बीच पहुंच रहे हैं। इस वक्त हम अपने पेप्टेक टाइम की एक खास प्रस्तुति नेता की गणित इस कार्यक्रम के माध्यम से इस वक्त हम मौजूद हैं वार्ड नंबर 20 में, जहां पर श्रीमती रेणु द्विवेदी जो कि प्रत्याशी के रूप में कांग्रेस के द्वारा चयनित की गई हैं और यहां पर इनके पतिदेव हैं पंडित जवाहरलाल जी, जो कि जनता के साथ आशीर्वाद लेने के लिए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं सनातन धर्म को लेकर भी साथ में चल रहे हैं। इनसे आज हम आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से मुलाकात कराएंगे और पूछना चाहेंगे कि आखिरकार इनके क्या मुद्दे हैं, कौन-कौन सी समस्याएं हैं और यदि जनता का आशीर्वाद इनको मिलता है तो किन मुद्दों पर ये खरे उतरेंगे। जी, आपका स्वागत है। जी, आ, आपकी पत्नी यहाँ से प्रत्याशी के रूप में चयनित की हैं कांग्रेस के द्वारा, क्या नाम उनका?
हाँ जी रेणु द्विवेदी जी। देखो, ये वार्ड नंबर बीस है और यहाँ पर सामान्य महिला प्रत्याशी हैं, जो कि हमारी धर्मपत्नी है रेणु द्विवेदी, और हम इस समय प्रचार में निकले हुए हैं।
जनता के बीच आप आशीर्वाद लेने के लिए जा रहे हैं, कैसा आशीर्वाद मिल रहा है जनता से?
हाँ, अच्छा मिल रहा है, रिस्पांस तो अच्छा है, सब लोग अच्छा कह रहे हैं, क्योंकि छह प्रत्याशी यहाँ पर खड़े हुए हैं वार्ड नंबर बीस से, और बराबर सब लोग अपना अपने स्तर से प्रचार कर रहे हैं। हम अपने स्तर से कर रहे हैं, वो लोग अपने स्तर से कर रहे हैं। अब व्यक्ति का अलग-अलग तरीका है, कोई लुभाने का काम कर रहे हैं। हमने देखा कि अभी आचार संहिता का उल्लंघन करके कोई मिट्टी डलवाना, ये करना, वो करना, खिलाना पिलाना, कई प्रकार से प्रलोभन दे रहे हैं। चूँकि जनता को गुमराह करने का काम किया जा रहा है। मैं जनता के बीच में ये विनम्र निवेदन करता हूं, पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आप सच्ची बात और सही बात जनता के बीच में लेकर के पहुंचेंगे। मतलब आप इतनी भागदौड़ कर रहे हैं, परेशानी से आकर के ये बात सच्ची दिखाएंगे जनता के बीच में। मैं चाहता भी हूं कि ये सच्ची बात जाना भी चाहिए।
वार्ड में आप जब जा रहे हैं, कौन सी ऐसी समस्याएं हैं जो ज़्यादातर निकल कर सामने आ रही हैं?
मैं केवल वार्ड की तो ठीक है, मेरे वार्ड की, इस Chhatarpur नगर पालिका में मैं सन पंचानवे से यहाँ रह रहा हूँ। इस वार्ड में तो अभी मेरा नया मकान बना है, पर मैं बता रहा हूँ नगर पालिका जब से Chhatarpur बनी है, पार्षद के कर्तव्यों पर मैं उठ, उंगली उठा रहा हूँ। मैं तो किसी को पार्षद जो पद होता है उसके कर्तव्य निर्वाह का जो निर्वहन किया जाता है उसका मुझे नहीं लगता कि कोई ढंग से कर पा रहा है। नहीं, मैं कथा छोड़ करके इस नेतागिरी में नहीं आता। पहला कर्तव्य है, हम रोड टैक्स देते हैं, मकान टैक्स देते हैं, हमारा ही पैसा जाता है। नगर पालिका के कर्मचारी, जिससे भारत सरकार ने चलाया स्वच्छता अभियान, नाली लोगों को स्वयं साफ करनी पड़ रही है। जो कर्मचारियों को स्वच्छ रखना चाहिए वार्ड, उसके लिए वो दस्तखत करके और बजरिया में जाएंगे या घर में सोएंगे। सबसे पहले पार्षद किसी की बने, पार्टी कोई भी हो, अगर मैं पार्षद मैं चुन के जाता हूं वार्ड नंबर 20 से, यानी मेरी धर्मपत्नी वहां पर पहुंचता हूं, तो सबसे पहले मांग होगी कि वो कर्मचारी वार्ड में सौंपे जाएं, हमारे वार्ड में, जिससे वार्ड को स्वच्छ रखा जाए। ये अभियान चलाने भर से नहीं होता है, हर व्यक्ति का कर्तव्य है, हर नागरिक का कर्तव्य है कि स्वच्छ रखा जाए। दूसरा मुद्दा है मेरा, आपने विधायक चुना तो क्या Bhopal जाएं हम लोग समस्या लेकर के? और महिलाओं की समस्या ये है, पति सर्विस में चले गए, व्यवसायी व्यवसाय में, मजदूर मजदूरी में चले गए, बच्चे पढ़ने चले गए। महिलाएं जब अपनी समस्या लेकर के क्या कलेक्ट्रेट जाएं, नगर पालिका जाएं, कर्मचारी सुनते नहीं, एसी में बैठते हैं। दस बाई दस का रूम बनेगा, छह कर्मचारी पांच हैं नगर पालिका में, एक कर्मचारी यहीं वार्ड में बैठेगा, वार्ड की समस्या वार्ड में ही निपटाई जाएगी। दूसरी तीसरी समस्या जो Chhatarpur में कोई पार्षद नहीं करता है, आप ये समझाइए कि वृद्धा पेंशन, बेवा पेंशन पार्षद के द्वारा बनवाई जाती, कोई नहीं करवाता। क्यों नहीं करवाता? इनका कोई लाभ नहीं है। इन्हें तो आवास योजना से कमीशन खाने से फुर्सत हो। यहाँ बीजेपी के जो पार्षद रहे हैं वहां पर कमी भ्रष्टाचारी का मैं केवल आरोप नहीं लगा रहा, आप जानकारी लगा लीजिए। पैसा पहुंचा नहीं कि कमीशन लेने साहब बैंक में खड़े हैं। मैं भ्रष्टाचारी मिटाना चाहता हूं, ये तीन काम जो उन्होंने ये कराना चाहता हूं। आप मुंह देखा व्यवहार कर रहे हैं, कहीं पर सीसी रोड डर गया है, गरीब बस्ती है वहां पर रोड नहीं डला, क्या वहां कीड़ा मकोड़ा रह रहे हैं? क्या कारण है, क्यों नहीं डर रहे वहां रोड, क्यों नाली नहीं बन रही, क्यों सफाई नहीं हो रही? ये मैं पूछना चाहता हूं। मैं एक और आपके माध्यम से बताना चाहता हूं, मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्य, सोशल मीडिया को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, पर मैं ऐसा नहीं समझ रहा कि मैं पत्रकारों की कोई त्रुटि बोल रहा हूं। कुछ लोग आ जाते हैं कि नहीं ये बताइए पार्षद पद तो बहुत छोटा पद है, क्या कर लेंगे आप, नाली कैसे बनवाएंगे, रोड कैसे बनवाएंगे? मैं ये बताना चाहता हूं, हर भारतीय नागरिक का इतना अधिकार है, वो कुछ भी मांग कर सकता है। पार्षद तो बहुत बड़ा पद है, अगर उसके अंदर कानून की जानकारी है, बोलना जानता है, अधिकारी से बात करना चाहता है। तीन हजार वोटर है मेरे वार्ड में, अगर नहीं सुनेंगे आप, नियम के कानून के तहत काम नहीं करेंगे, एक हजार लोगों को लेकर के मैं परिषद का घेराव करूंगा, कलेक्ट्रेट का घेराव करूंगा, मुख्यमंत्री को भी झुकना पड़ेगा। परिषद कौन सी बड़ी बात है, पर सांच को आंच नहीं होती है। मैं पंडिताई से ही कर्म कर रहा था, पंडिताई से ही मेरा चलेगा। जो पहले तो मैं
फिर आप जो है पंडिताई छोड़ के, भागवत छोड़ के आपने ऐसा क्यों निर्णय लिया कि आप जो है पार्षदी का चुनाव लड़ रहे हैं, आखिर क्यों?
देखिए, पार्षद का चुनाव, ये बहुत अच्छी बात पूछी। देखो, जिसके अंदर छह प्रत्याशी हैं यहाँ पर, मैं तो जनता से पूछना चाहता हूं, वोट देने से पहले इन लोगों से पूछ लो ये कौन से जनता क्या सेवा करते हैं। इनका मत अधिकार है, अभी समय है, ये पूछें कि ये छह प्रत्याशियों में कौन सी जनता की सेवा करते हैं साहब, इनने कब सेवाएं की हैं। मेरा गोरैया रोड में रामराजा सरकार भवन यहीं पे बना है, वार्ड नंबर बीस में।
मैं बराबर वार्ड की गौ गौ सेवा के रूप में गौ सेवा कर रहा हूँ, पानी पिलाता हूँ। दूसरी बात, कोरोना काल में मेरे पास एक समिति है, शीला संस्कार जन कल्याण समिति के तहत, जिसको ब्लड की जरूरत पड़ी मैंने अवेलेबल कराया। इसके लिए नहीं कि मैं चुनाव लड़ूंगा, मेरा कर्मकांड से भरण पोषण चलता था मेरे परिवार का, उसी से चल रहा है। मेरा उतरने का मूल कारण था जो वार्ड नंबर 20 सबसे पिछड़ा इलाका है, मैं अपनी योग्यता का, अपने सोच रहा हूँ हुनर से, यदि मेरे वार्ड का विकास होता है, मेरे वार्ड के लोगों का लाभ होता है, तो मुझे आना चाहिए, क्योंकि हम जनसेवक हैं और हम प्रतिनिधि भी हैं। इस वजह से टिकट मिल गया, चुनाव लड़ गए।
यदि जनता को आपको आशीर्वाद मिला, ठीक है, तो आप कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर आप खरे उतरेंगे?
जी, पहले मुद्दा मेरा ये, कर्मचारी वार्ड में आए और वार्ड की व्यवस्था देखे, वार्ड को सुरक्षित रखे, स्वच्छ रखे। दूसरी बात और मैं बताना चाहता हूँ, एक रूम बनेगा, यहीं वार्ड की समस्या वार्ड में निपटाई जाएगी। वृद्धा पेंशन जिनकी नहीं बनी, जो वास्तव में जिनको लाभ मिलना चाहिए, वंचित है, आखिरी व्यक्ति है जिसको वास्तव में लाभान्वित होना चाहिए योजनाओं से, उसको मैं लाभ दिलाऊंगा। दूसरी बात, पार्षद सुन लें, जो प्रतिनिधि अधिकारी हैं, इंजीनियर हैं, टेंडर करते हैं, वो सुन लें। आप कोई भी काम करिए, आप सरकारी पैसे की जो बर्बादी करते हैं ना, वो आपका पैसा नहीं है, ये जनता का पैसा है। मैं आपके माध्यम से आगाह करना चाहता हूं, आप रोड डलवाते हैं और जेसीबी से खुदवा देते हैं, ये आपके घर का पैसा है। आप नियमबद्ध तरीके से काम करिए, पहले पाइपलाइन बिछवाइए, नाली बनवाइए, फिर इसके बाद रोड डलवाइए। पैसे की बर्बादी
जैसे कि अभी स्थिति देखने को मिल रही है रोडों पर,
रोडों पर कहीं रोड है, मैं तो ये कहता हूं कि पूरे वार्ड में, वार्ड नंबर 20 में, मैं तो पैदल चल के घर घर समस्याएं देख रहा हूं क्या क्या हैं। आप ये सोच लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस परसेंट तैंतीस परसेंट ही रोड डले हैं, पूरे रोड नाली खचा भरे हुए हैं, गंदगी मची हुई है। आप सटई रोड में घपले का उदाहरण मैं देता हूं अपने वार्ड से, यहाँ पर पत्थर लगे थे दोनों तरफ रोड के, उखाड़े गए वो पत्थर कहाँ गए किसी को पता नहीं। पहले पत्थर गड्डी करवाई गई, फिर उनको उखाड़ के कहाँ ले गए पता ही नहीं, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है। सीसी डाल दिए, सीसी डल जाती है, फिर उसके ऊपर डामरीकरण किया जाता है। क्या मचा रखा है? यदि चांस मिलता है, पार्षद की बात नहीं है, कानून की बात है। मैं फिर बाद में कह रहा हूं कि लोगों को जगाने निकला हूं मैं, मैं कोई नेता बनने नहीं निकला हूं। यदि जागते हैं तो अच्छा है, नहीं जागते हैं तो भैया
बिजली की कैसी क्या समस्याएं हैं?
बिजली की समस्या तो मैं ही जूझ रहा हूं, मैं क्या बताऊं। यहाँ पर नगर पालिका में अगर लिख के दिया जाता है कि साहब चार खम्भे गड़वा दीजिए, हमारे यहाँ बांसों में, अभी आगे, आगे जाइए, बांस गाड़ करके तार ले गए हैं, क्योंकि बिजली विभाग ने अस्थायी कनेक्शन दे रखे हैं, ज़्यादा मिल जाए, ज़्यादा से ज़्यादा कमाना चाहते हैं। नगर पालिका में शिकायत की गई चार खम्भे गड़वा दीजिए, नहीं नहीं वो अब हमारा काम नहीं, आप जनहित से पैसे पैसा दीजिए। लूटने घसीटने में कौन सुनता है, आप चिल्लाइए। इसलिए पार्षद बनने के बाद कम से कम हमारे अंदर एक पावर आएगा, हमारा सहयोग आएगा जनता का। मेन कारण तो यही था, हम खुद जूझ रहे हैं ना इस समस्याओं से।
आप कहीं ना कहीं सनातन धर्म के प्रचार को लेकर जनता के बीच निकले हैं, ये तमाम प्रकार की टोली साथ में लिए हुए हैं, इसके पीछे क्या उद्देश्य है?
बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने, लोगों के अंदर ये प्रश्न भी उठ रहा होगा। मैं इस माध्यम से भैया जी मैं ये बताना चाहता हूँ, ध्यान दें, इन्होंने प्रश्न किया कि ये टोली आई है, साधु महात्मा बने हुए हैं और इस प्रचार करने में इसमें उसका उद्देश्य क्या है। आप घर घर जाते हैं, व्यक्ति का गेट खटखटाते, एक व्यक्ति निकलता, आप पर्चा पकड़ा देते, चला जाता है। मैं आपके माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से मैंने जो बातें समझाई, मैं हर व्यक्ति को तो इतना समय नहीं दे सकता, ना समझा सकता हूँ। ये लोग जब भजन गाते हैं सनातन धर्म के तहत, भजन ही गा रहे हैं, उसके तहत सभी महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग सभी व्यक्ति निकल आते हैं। तो मैं, ये लोग जब चुप हो जाते हैं तो मैं एक जगह खड़े होकर के नुक्कड़ सभा करके अपने विचार व्यक्त करता हूँ और हाथ जोड़ करके निवेदन करता हूँ कि आप अभी संभल जाइए। मेरा मूल उद्देश्य यही था और लोग मनोरंजन भी कर रहे हैं। मेरा ये उद्देश्य नहीं है कि आप पेटी मंगाइए, रोड डरवाइए, आज प्रलोभन दिखाइए। अरे समाज सेवा तुम्हें करना है तो यार अभी आज चुनाव आया तो आप समाज सेवा में उधर उतर आए कि हम समाज सेवा करेंगे। उससे पहले क्यों नहीं आपने समाज सेवा की? किसी ने रोका है आपको समाज सेवा करने के लिए? मैं सीधे ये सोच लीजिए, जनता से निवेदन करना चाहता हूँ कि मैं कर्मकांड कर करके अपना भरण पोषण चलाना चाहता हूँ। मैं इतना, मेरे पास पैसा नहीं है कि मैं किसी को बांटूं, ये दुनियादारी करूं, करोड़ों रुपया, और पार्षद में इतना बचता भी नहीं है। वेतन आपको मालूम है केवल अठारह सौ रुपये, अब ज़्यादा हो जाए तो मालूम नहीं है। पर मैं जनता के बीच में केवल पंडिताई से, अपने कर्मकांड से ही चलाऊंगा। मैं नाम के लिए चुनाव लड़ा है, मैंने दाम के लिए चुनाव नहीं लड़ा है। यदि मुझे आशीर्वाद प्राप्त होता है जनता का तो मैं उनके जो अपने विचार मैंने रखे, जो मुद्दे हैं, उन पर खरा उतरूंगा।
जी आ, ये, आप जनता से क्या अपील करना चाहते हैं इस कार्यक्रम के बाद?
मैं निवेदन करना चाहता हूँ, उसको अपील मान लीजिए चाहे जो कुछ, मैं निवेदन करना चाहता हूँ अपने वार्ड बीस के सभी मतदाताओं से कि आप मत का अधिकार समझिए, मत देने जरूर जाइए और अपना मत उस प्रत्याशी को दीजिए। मैं ये तो नहीं कहता, अगर मुझे आप पसंद करते हैं, आपको लगता है कि ये कुछ विकास करेंगे, अपने मुद्दों पर खरे उतरेंगे, तो आप मुझे आशीर्वाद दीजिए, पर मत देने जरूर जाइए। मत का अधिकार समझिए, एक मत का अधिकार से प्रधानमंत्री की पद गिर जाता है, ये आप लोग भी मालूम है, एक एक मत अधिकार का। मैं हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहूँ चाहता हूँ, मुझे भी आप लोग पसंद कर रहे चाहते हैं कि ये पढ़े लिखे हैं, आगे जाएं, हमारा प्रतिनिधित्व करें। अगर आप मत देने नहीं जाएंगे तो फिर मैं पहुंच नहीं पाऊंगा, फिर मैं ये सेवाएं नहीं दे पाऊंगा। बस धन्यवाद इसी के साथ।
तो अभी हमारे साथ मौजूद थे वार्ड नंबर 20 से जो कांग्रेस के जो प्रत्याशी हैं श्रीमती रेणु द्विवेदी, इनके पतिदेव पंडित जवाहरलाल जी। इन्होंने तमाम प्रकार की बातें, तमाम प्रकार की घोषणाएं अभी इस वक्त की हैं। Peptech टाइम की एक खास प्रस्तुति नेता की गणित, इस कार्यक्रम के माध्यम से इस वक्त हम मौजूद थे वार्ड नंबर 20 में। अब हम नए प्रत्याशी के पास उनके विजन को लेकर चलते हैं और आपको दिखाते हैं अपने कैमरामैन सहयोगी संदीप यादव के साथ।
This program sponsored by Maharaja public school play to third Chhatarpur का अत्याधुनिक स्कूल।